Hello everybody, welcome to Mystic World eleven eleven. ये आप लोगों की quick energy update है और हम देखेंगे कि आपके पर्सन करंटली आपके लिए कैसा फील कर रहे हैं। सो, ये सारे स्टार साइंस की रीडिंग है, ये एक शॉर्ट रीडिंग है। आज हम शुरुआत करेंगे सॉन्ग से। सो, दो सॉन्ग्स मैं लूँगी। ओके, सो पहला सॉन्ग है हमारे पास हमारी अधूरी कहानी। सो मे बी आप लोगों के सेपरेशन चल रही है इस वक्त, आप लोग साथ नहीं हैं। देखा जो तुमको ये दिल को क्या हुआ है, मेरी धड़कनों पे ये छाया क्या नशा है। सो मे बी आप लोगों का ब्रेकअप हो गया था और फिर बहुत अरसे बाद आप कहीं आमने सामने हुए और फिर से वो स्पार्क जाग गया एक दूसरे के लिए। बहुत स्पेसिफिक था ये, सबके लिए नहीं था ये मैसेज, बट uh, चाहे आप लोग सेपरेट हैं इस वक्त, लेकिन आप दोनों के दिल में एक दूसरे के लिए स्पार्क स्टिल है, प्यार स्टिल है। आप दोनों को महसूस हो रहा है कि बहुत कुछ अनफिनिश्ड रह गया आप लोगों के दरमियान। जस्टिस, फिर है हमारे पास two of swords, nine of pentacles, queen of wands, फिर है हमारे पास the fool, four of swords, queen of pentacles and then ace of cups. Bottom of the deck पर हमारे पास है ten of pentacles. Wow. So आपके पर्सन आपसे ये कहना चाहते हैं कि उन्होंने हमेशा लॉन्ग टर्म पोटेंशियल देखी है इस कनेक्शन में। आप वो इंसान हैं जिनके साथ वो फैमिली बनाना चाहते हैं। हमेशा से उन्होंने आपको इस नज़र से देखा कि वो आपके साथ लॉन्ग टर्म चलेंगे, बट वो कंफ्यूज रहे, बहुत ज़्यादा ओवरली सोचते रहे, वो रेडी नहीं रहे, कभी भी रेडी नहीं थे कमिटमेंट के लिए, उनके सर्कमस्टांसेस। I also feel कि जैसे वो आपसे ये कहना चाहते हों कि उन्होंने अपना कार्मा फेस किया है, वो आपको ये बताना चाहते हैं विद जस्टिस the fool के आ, वो स्टक हैं अपने कार्मा में और वो आज़ाद होना चाहते हैं इस तकलीफ़ से। उन्हें कुछ बहुत तकलीफ़ हुई है रिसेंटली, कुछ उनकी ज़िंदगी में हुआ है जो उनका कार्मिक लेसन था जो उन्होंने लिया है, एंड फाइनली वो अपने आप को आज़ाद करना चाहते हैं इस तकलीफ़ से। फाइनली वो इस कन्फ्यूजन से बाहर आना चाहते हैं, वो आपके साथ एक फ्रेश न्यू स्टार्ट चाहते हैं, बट उनको लगता है कि शायद <clears throat> अब थोड़ा सा ये डिफ़िकल्ट होगा। उन्हें लग रहा है कि जैसे आप अपनी ज़िंदगी में बहुत आगे बढ़ चुके होंगे, आप अपनी ज़िंदगी में बहुत आगे मूव ऑन कर चुके होंगे, because आप हमेशा से ये क्वीन ऑफ वॉन्ड्स, ये क्वीन ऑफ पेंटिकल्स थे, चाहे आप मेल हो या फीमेल। उन्हें महसूस होता है कि जैसे आप हमेशा से एक बहुत अबंडेंट इंसान रहे हैं और आप बहुत लवेबल रहे हैं, बहुत अपॉर्चुनिटीज़, ऑप्शंस थे आपके पास हमेशा से। तो कहीं शायद आपकी शादी हो गई हो या आप मूव ऑन कर चुके हों। वो ये महसूस कर रहे हैं कि शायद आप एनर्जेटिकली मूव ऑन कर चुके हैं। वो जानना चाहते हैं कि what you are up to, आप क्या करने वाले हैं, क्या कर रहे हैं आप आजकल। I also feel आप में से कोई ऐसा है कि जिनके बहुत से फॉलोअर्स हैं, बहुत से लोग आपको फॉलो करते हैं, बहुत सी अपॉर्चुनिटीज़ हैं आपके पास, because आपकी पर्सनैलिटी बहुत स्ट्रॉन्ग नज़र आ रही है। सो, आपके पर्सन को ये इस वक्त महसूस हो रहा है कि um, उन्होंने बहुत कुछ खो दिया है। उन्हें एक फीलिंग आ रही है कि जैसे उन्होंने बहुत एक ट्रू फ्रेंड को खोया है और शायद ये उनकी सज़ा है, उन्हें ये महसूस हो रहा है। सो डेफिनेटली ये इंसान रीच आउट करना चाहते हैं। ये इंसान अपने दिल और दिमाग को सेम पेज पर ला चुके हैं आपके बारे में। बहुत अरसे ये स्टबन रहे हैं, बहुत अरसे इन्होंने आपको बड़ा टफ टाइम दिया है। I feel बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन रही है, लेकिन बहुत ज़्यादा सोचने के बाद ये अब अपने दिल और दिमाग को अलाइनमेंट में ला चुके हैं। इनका दिल और दिमाग सेम पेज पर है आपके बारे में और ये आपको ऑफ़र करना चाहते हैं अपना लव, ये आपको ऑफ़र करना चाहते हैं ट्रू लव रिलेशनशिप, अपनी फीलिंग्स आपको बताना चाहते हैं। मे बी ये एक फ्रेश न्यू स्टार्ट है, एक और चांस आपसे मांगना चाहते हैं, बट they feel कि शायद अब आप उन्हें एक्सेप्ट नहीं करेंगे। उन्हें एक फ़ियर है रिजेक्शन का, लेकिन वो इस फ़ियर को अपने ऊपर हावी नहीं होने दे रहे हैं और वो किसी भी लम्हे रीच आउट कर सकते हैं। I feel कि आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि ये इंसान कभी भी आपकी ज़िंदगी में वापस आ सकते हैं, अगर आप यही चाहते हैं। अगर आप नहीं भी चाहते तो ये घूम फिर कर आपके सामने किसी तरह ज़रूर आएंगे, because वो इस वक्त सोच रहे हैं कि किसी तरह से वो आपसे कनेक्ट करें, because आप बहुत ज़्यादा मैग्नेटिक हैं, आप इर्रिप्लेसेबल हैं, उन्हें ये महसूस हो रहा है। आपका मैग्नेटिज्म उन्हें बहुत ज़्यादा आपकी तरफ खींच कर ला रहा है, क्योंकि I feel कि आप लोग नीडी नहीं हैं, आप लोग बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हैं और अपनी पावर में हैं। सो ये इंसान बहुत क्रेज़ी हो रहे हैं इस वक्त आपके लिए और ये आना चाहते हैं आपकी ज़िंदगी में। सो ये आपकी quick energy update थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा मुझे आपने ज़रूर बताना है कमेंट सेक्शन में। I'll see you in my next video. Till then, love you lots. Bye bye.